क्राइट लगने वाला एक्रेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कवर मानिस 11 न्यूटन मीटर स्कायर केजी मानिस 2 क्लियर है चैसे मैं यहां लिखा हूँ F12 मतलब 1 1 पर 2 के द्वारा लगाया गया force क्लियर है और कहीं भी ऐसा लिखा हो F12 तो 1 पर 2 के द्वारा लगाया फोर्स और F21 2 पर 1 के द्वारा लगाया force ठीक क्लियर ग्रविटेशन फोर्स ही कुछ प्रोपर्टीस हैं जिसे हम देख लेते हैं यहां पर यह बहुत इंपोर्टेंट है कि इन से डार्रेक्टली कोस्चन उठके आते हैं तो अध्यां से देखे हैं ग्रविटेशनल फोर्स हम मैसा कैसा होगा एट्रक्टिव होगा मीडियम इंडिपेंडेंट मतलब कोई दो पॉइंट मासे से इनके बीच कैसे माध्याम है इस पर डिपेंड नहीं करेगा इनके मध्धे लगने वाला फोर्स जाए उन्हें लिए जाके वाटर में डुभा दें या फिर किसी ओईल में पास-पास तो भी फोरस लगेगा है और 1000 किलोमेटर दूर है फिर भी इनके बीच क्या होगा फोर्स लगेगा हमेशा और संट्रि में प्रिंस्पल फोर्स मतले सेंटर टुष सिंटर कोई भी एक बॉड़ी है उसके सेंटर सेंटर औफ बड्र से दोसरे बड़ी के सेंटर से फोर्स लगेगा और फोर्स हैं प्रिंस्पल आफ सुपर पोजिशन अगर कोई दो बाड़ी है तो बाड़ी वे फोर्स लग रहा है तो उनका डिरेक्शन एक है तो वो दोनों आपस में क्या हो जाएंगे जूड़ जाएंगे इसका मतलब यह होता है सुपर पोजिशन मतलब इसकी डिरेक्शन पे है तो जोड़ जाएंगे वीक फोर्स यह वहत हुँड़ इम्पोर्स यह होता है बहुत वीक होता है कि यहां पर देखे गांस्टंट में कि वैल्यू में ही मैंस्टी लिवन लग जा रहा है टेंट पावर मैंस्टी लेवन तो इतना होगे बहुत कम फ जो force होता है उसके दौरा किया गया circular path पर किया गया work zero नहीं होता और conservative force के दौरा चररपो किया गया work खूंग रही है है जहां पर revolot force द्वारा किया गया work क्या होगा । क्लियर इसे सेंटर पर एक बॉड़ी रखिए यह सन हो गया इसके अराउंड क्या खूम रही है अर्थ खूम रही है तो यह सर्कुलर पाथ बना रही है तो यहां पर क्या होगा करसुन फेषल वोर्ज क्या हो जाएगा क्या हूएगा क्या होन दॉतलों सेंटर नियूटन के तीसरे और दो दो क्या है प्रतिकिरीए मिक्तला सक व्यवाड़ी इस पर इतना सीठ लगाएगी है तो यह वाड़ी इस पर भी इतनie सब्सक्राइब लगा दीगी क्लियर है और दोनों इस दूसरों क्या कर देंगे एट्रेक्ट कर देंगे कि एप्लिकेबल इन ओनली पॉइंट मास यह बहुत इंपोर्टेंट है डारेक्ट ली कोश्चिन आते हैं कि ग्रेटिस्नल फोर्स के वन पॉइंट मास इसके लिए है क्लियर है ओके